Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुमित अवस्थी और इस वक्त आप देख रहे हैं अपना फेवरेट डिबेट शो hum to puchenge. संसद के पटल पर विपक्ष को एक महीने में दूसरी बड़ी और करारी हार का सामना करना पड़ा है। पहली हार लोकसभा में Modi सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर हाल ही में मिली थी, तो दूसरी हार Rajya Sabha में उपसभापति के चुनाव में आज मिली है। एक महीने से भी कम समय में संसद के भीतर जहां पर आंकड़ों के सबसे अधिक मायने होते हैं, वहां पर विपक्ष या महागठबंधन कहिए एकजुट नहीं दिखाई दिया। इस बार एनडीए ने अपने खेमे से बाहर जाकर कुल 125 सांसदों के वोट जुटा लिए, यानी 244 सदस्यों वाली सदन अगर पूरी क्षमता में मौजूद भी होती तब भी एनडीए के उम्मीदवार हरिवंश नारायण सिंह जी के पास जादुई आंकड़ों यानी 123 से ज्यादा वोट थे, यानी जीत 100% पक्की थी। एक तरफ एनडीए विपक्ष में सेंधमारी में कामयाब रहा तो दूसरी तरफ यूपीए खुद को एकजुट रख पाने में नाकाम दिखाई पड़ा। जैसा लोकसभा में हुआ वैसा ही आज Rajya Sabha में भी दिखाई दिया। यूपीए अपने उम्मीदवार बीके हरिप्रसाद के पक्ष में 109 वोट मानकर चल रही थी, लेकिन उसे महज 105 वोट ही मिले, यानी 100% स्ट्राइक रेट से जो एनडीए का स्कोर था उसके मुकाबले यूपीए का स्ट्राइक रेट खराब माना जा सकता है। और इस आमने सामने की लड़ाई में तो आप कह सकते हैं कि ये यूपीए का परफॉर्मेंस शून्य साबित हुआ। इस नतीजे को Modi और शाह की रणनीति का कमाल माना जा सकता है। हरिवंश की दावेदारी से एनडीए ने एक ऐसे शख्स को सामने किया जिनकी पत्रकारिता, सामाजिक सरोकार और जेपी आंदोलन में भूमिका और सांसद के रूप में उनकी निष्ठा को कोई चुनौती नहीं दे सकता है। ईमानदार छवि वाले हरिवंश नारायण सिंह Rajya Sabha के नए उपसभापति हैं और ये एक ऐसा नाम था जिस पर बीजेपी के सहयोगी शिवसेना और अकाली दल नाराज होकर भी नाराज नहीं दिखाई दिए, एनडीए के साथ रहे, हरिवंश जी के लिए वोट किया। Modi और नीतीश कुमार ने हरिवंश के लिए नवीन पटनायक से बात कर बीजेडी को भी अपने पाले में ले लिया। यहां तक कि एआईएडीएमके और टीआरएस भी एनडीए के साथ हो गए, लेकिन कांग्रेस बीजेपी के मुखर विरोधियों के वोट भी अपने पाले करने में नाकाम रही। खुद कांग्रेस के एक सांसद या दो सांसद, जिसके बारे में भी स्पष्ट नहीं है, सात सदन नहीं पहुंच पाए। तृणमूल कांग्रेस के दो सांसद नहीं पहुंचे, डीएमके नहीं पहुंचा, पीडीपी ने एब्सटेन किया, आम आदमी पार्टी ने एक तरीके से कांग्रेस के खिलाफ बगावत कर दी और यह स्पष्ट कर दिया कि विपक्ष में महागठबंधन में अभी भी बहुत सी दरारें हैं। मतदान के दौरान आम आदमी पार्टी ने विपक्ष की फूट के लिए राहुल की कांग्रेस को जिम्मेदार ठहरा दिया, यानी महागठबंधन की कोशिशों की पोल खुल चुकी है। इस नतीजे से कांग्रेस और महागठबंधन पर कई सवाल उठ रहे हैं जो आज हम तो पूछेंगे, हम तो पूछेंगे कि Rajya Sabha के उपसभापति के लिए एक मत नहीं हो पाने वाला विपक्ष क्या प्रधानमंत्री के चेहरे पर सहमत हो पाएगा? हम ये भी पूछेंगे कि क्या विपक्षी एकता की राह में राहुल की जिद सबसे बड़ी बाधा है, जैसा कि आज आम आदमी पार्टी के साथ हुआ। और सवाल नंबर 3 कि क्या विपक्ष की इस फूट पर 2019 में बीजेपी को फायदा होगा? बोल हरि बोल, महागठबंधन की खुल चुकी पोल। इसी मुद्दे पर बड़े पैनल से बड़ी चर्चा, लेकिन एक नजर इस बड़े और दिलचस्प घटनाक्रम पर।
That Sri Harivansh be chosen as the Deputy Chairman of the Rajya Sabha.
The voting time starts now.
Rajya Sabha उपसभापति का चुनाव, मुकाबला हरिवंश और बीके हरिप्रसाद के बीच और जंग एनडीए बनाम महागठबंधन।
Honorable members, I am starting the voting procedure.
RR से करिए।
The voting time starts now. ऐसे ही तो किया ना।
और जिन्होंने वोट किया दोबारा स्लिप नहीं भेजना।
नतीजा आया तो महागठबंधन बहुत पीछे था।
As per the voting, ayes 125, noes 105. The motion is carried. I therefore declare that Sri Harivansh has been chosen as the Deputy Chairman of the Rajya Sabha. By entire house. Sri Harivansh, please, please. He is now Deputy Chairman of the entire house.
दो हरि के मुकाबले में एनडीए के हरिवंश ने मैदान मारा।
अब सदन का मंत्र बन जाएगा सभी हम सांसदों का हरि कृपा। अब सब कुछ हरि भरोसे, और मुझे विश्वास है कि हम सभी उधर हो इधर हो सभी सांसदों पर हरि कृपा बनी रहेगी।
hum to puchenge में बड़ी बहस। बोल हरि बोल, महागठबंधन की खुली पोल।
चुनाव ऐसा था जिसमें दोनों तरफ हरि थे, लेकिन एक के आगे बीके था, बीके हरि, कोई ना बीके, और इधर थे उनके ऊपर आगे कोई बीके बीके नहीं था।
लेकिन मैं बीके हरिप्रसाद जी को भी लोकतंत्र की गरिमा के लिए अपने दायित्व को निभाते हुए, और सब कह रहे थे भाई परिणाम पता है, लेकिन प्रक्रिया करेंगे।
ऐसी बात करना नहीं चाहिए थी Modi जी को, लेकिन हम सब Modi जी को जानते हैं।
बहुत ही बुरी तरह से कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस पार्टी का अहंकार धाराशाही हुआ है। हम मानते हैं कि ये एक बहुत बड़ी जीत है।
Rahul Gandhi जी कहते हैं हम Modi जी को तो गले लगा सकते हैं, लेकिन केजरीवाल को हम फोन करके वोट नहीं मांग सकते। तो तंग दिली से देश नहीं चलता, बड़े मन से देश चलता है।
वोटिंग से पहले ही एनडीए की जीत तय हो गई थी, लेकिन कांग्रेस को एनडीए के नाराज दलों और महागठबंधन की बनती ताकत पर भरोसा था। कांग्रेस इस चुनाव को महागठबंधन का लिटमस टेस्ट बनाना चाहती थी, लेकिन इस चक्कर में महागठबंधन की दरार और गहरी हो गई। सहयोगी दल उम्मीदवार उतारने से पीछे हटे तो बीके हरिप्रसाद मैदान में उतरे, लेकिन 125 के मुकाबले 105 से उनकी हार हुई। एनडीए में नाराज चल रही शिवसेना तो मान ही गई, साथ ही उनके खेमे में बीजेडी भी दिखी।
विपक्ष जिस एकजुटता की बात करता था वह बाहर करता है, एकजुट कभी नहीं होता है।
कहते रहे कि हमारे साथ सारा विपक्ष है, जबकि जो उनके साथ साथी थे वो भी गायब दिखाई।
कांग्रेस के उम्मीदवार को वोट देने के लिए तैयार आम आदमी पार्टी ने तो राहुल के रवैये पर ही सवाल खड़े कर दिए।
हम आपको वोट देने के लिए तैयार हैं, आप वोट मांगने के लिए तैयार नहीं। आप कह रहे हैं हम राजा हैं, हमने प्रत्याशी खड़ा कर दिया, अब आप लाइन में लग जाओ। ऐसे थोड़ी होता है।
हरिवंश की जीत के बाद सत्ता और विपक्ष दोनों के लिए सदन में हास परिहास का मौका आया,
शायद इसका कारण ये है,
ज्यादातर ये सदन का हाल ये है कि जहां खिलाड़ियों से ज्यादा एम्पायर परेशान रहते हैं, और इसलिए नियमों में खेलने के लिए सबको मजबूर करना एक बहुत बड़ा चुनौतीपूर्ण काम है। लेकिन हरिवंश जी जरूर इस काम को पूरा करेंगे।
उपसभापति को समर्थन ज्यादा यहां से मिलता है लेकिन सीट वहां दी जाती है। और शायद इसका कारण यह है कि बैठे आप आजाद साहब की बगल में, लेकिन देखते हमारी तरफ है।
It's a good match. Someone had to win, but both batsmen scored centuries.
लेकिन अपनी उपेक्षा और विपक्ष की फूट पर आम आदमी पार्टी बिफर पड़ी।
कांग्रेस पार्टी है, वजह कांग्रेस पार्टी है, वजह कांग्रेस पार्टी है, साफ तौर पे दिख रहा है।
Rajya Sabha में बहुमत से दूर होने के बावजूद एनडीए की जीत Modi नीति की जीत मानी जा रही है। ऐसे में hum to puchenge कि क्या Rajya Sabha उपसभापति चुनाव ने फिर साबित किया है कि Modi नीति से राहुल पार नहीं पा सकते।
हम अपना सवाल एक बार फिर दोहराते हैं कि क्या Rajya Sabha उपसभापति चुनाव ने फिर साबित किया कि Modi नीति से राहुल पार नहीं पा सकते? अगर आपका जवाब हाँ है तो HTP space देकर Y लिखिए, नहीं के लिए HTP space देकर N लिखिए। आप अपने जवाब हमको 51818 पर SMS कर सकते हैं। #HTP और #Modi vs Mahagathbandhan के जरिए आप ट्वीट करिए और फेसबुक पर जाकर अपनी राय हमारे साथ साझा करिए। मेहमानों का परिचय कराता हूं बगैर वक्त गंवाए, जो खास लोग आज बारी बारी से मेरे साथ इस डिबेट में जुड़ रहे हैं। सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी जी हमारे साथ हैं, स्वागत है आपका। चरण सिंह सापरा साहब कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता मुंबई से मेरे साथ जुड़ रहे हैं, स्वागत है आपका सापरा साहब। आतिशी मरलेना जी हैं आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता, स्वागत है आतिशी जी आपका इस डिबेट में। और साथ में नवाब मलिक जी हैं जो कि एनसीपी के वरिष्ठ नेता हैं, प्रवक्ता हैं, वो इस वक्त मुंबई से मेरे साथ हैं। और नीरज सिंह जी हैं जनता दल यूनाइटेड के प्रवक्ता नेता, जिन्होंने आज, जिनकी पार्टी ने आज इस देश को नया Rajya Sabha का उपसभापति दिया हरिवंश जी के नाम से। लेकिन मेरा पहला सवाल सापरा साहब आपसे है, महागठबंधन सिर्फ सड़कों तक ही रहेगा क्या? केरल की असेंबली के बाहर दिखाई देगा, जंतर मंतर पर दिखाई देगा, जहां पर संख्या होनी चाहिए? दोनों सदन की बात कर रहा हूं मैं, लोकसभा में विश्वास मत में अपने लोगों को इकट्ठा नहीं कर पाते हैं, Rajya Sabha में आज चुनाव के दौरान आपकी अपनी संख्या पूरी नहीं थी, आपके अपने सांसद अंदर नहीं थे। कैसा महागठबंधन है, कौन सीरियसली लेगा इसको? सापरा साहब
सुमित जी, अरे आवाज गया।
जी बोलिए।
सुमित जी आ रही आवाज? देखिए ऐसा है, आपने जिस चर्चा को शुरू किया है, 41 वर्षों से यहाँ पर ये जो डेप्यूटी चेयरमैन की पोस्ट है, यहाँ पर कांग्रेस पार्टी के नेता रहे हैं। तो कांग्रेस पार्टी ने कभी ये नहीं कहा कि कांग्रेस की नीति को पार नहीं कर पा रही बीजेपी, तो इस तरह का वक्तव्य हमने कभी नहीं किया था। तो ये जो चीज़ें हैं ये समय अनुसार वर्कआउट करनी पड़ती हैं। मैं आज सबसे पहले मुबारकबाद देना चाहूँगा जो उम्मीदवार हरिवंश जी जो जीते हैं उनको। और दूसरी बात यह है, आपने कहा कि कांग्रेस पार्टी के भी वहाँ पर दो मेरे ख्याल से मेंबर पार्लियामेंट नहीं थे, एक शायद सुब्बारम्मी रेड्डी नहीं थे जो मेरे ख्याल से उनकी तबीयत खराब है और कोई मेडिकल एक्सीजेंसी के लिए वो विदेश गए हुए हैं, और दूसरी हमारी शायद विप्ला ठाकुर जी थी जो वो पार्लियामेंट के किसी काम से वो भी विदेश गई हुई हैं। तो ऐसा नहीं है कि कांग्रेस पार्टी के खुद ही मेंबर पार्लियामेंट है वो नॉन सीरियस थे, ऐसा नहीं है। तो जहां तक सवाल यह है कि हमको इंट्रोस्पेक्शन करना पड़ेगा। ठीक है, अब हम नहीं जीत पाए, हम हमेशा जीतते थे लेकिन आज नहीं जीत पाए।
साहब
तो ये हमको इंट्रोस्पेक्शन करना पड़ेगा, ये भी बात सच है, मैं उसको कबूल करता हूं।
सापरा साहब, बीजेपी को जितने चाहिए थे, सापरा साहब माफी के साथ टोक रहा हूं, बीजेपी को जितने चाहिए थे उतने एनडीए के मिले ही मिले, और जो एनडीए के घटक दल नहीं है उनको उन्होंने फोन कर कर अपने साथ ले लिया।
जी
आपको एक पार्टी ने साफ तौर पर कहा कि हम समर्थन करने को तैयार हैं, आम आदमी पार्टी। संजय सिंह जी ने कल बाइट दी, उन्होंने ट्वीट किया कि सिर्फ राहुल जी को अरविंद जी से बात करनी होगी।
जी,
पर आपका अहंकार इतना ज्यादा था कि आप अपने ही उम्मीदवार बीके हरिप्रसाद कांग्रेस पार्टी के सांसद हैं, उनके लिए आपने फोन नहीं किया अरविंद केजरीवाल को, और 3 बहुमूल्य वोट गंवा दिए, जाने दिए। क्यों?
नहीं नहीं, सुमित जी अहंकार की बात नहीं है। देखिए, अहंकार जो आज उनका वक्तव्य मैं देख रहा हूं आम आदमी पार्टी के नेताओं का अहंकार उनकी बातों से नजर आता है। कांग्रेस पार्टी ने कभी अहंकार नहीं किया।
क्या बात कर रहे हैं?
अहंकार किया होता तो हम 2013 में हम उनको मदद नहीं करते।
अरे 13 की बात नहीं हो रही जनाब, 18 की बात हो रही है,
2013 में हमने वहां पर आम आदमी पार्टी की सरकार अगर नहीं बनाई होती तो आम आदमी पार्टी इतिहास में जमा हो जाती।
18 की बात हो रही है चरण जी, सापरा जी।
आप सुनिए ना, मुझे बोलने तो दीजिए, मैं आ रहा हूं, 18 पे भी आ रहा हूं, मैं 18 पे भी आ रहा हूं।
आज हम अगस्त 2018 की बात कर रहे हैं, आप 13 में क्यों जा रहे हैं?
आपने अहंकार की बात की है, मैंने यही बताया है कि 2013 में हमने अहंकार नहीं किया, लेकिन इन्होंने हमारे नेताओं पर केसेस दर्ज किए। फिर 14 के लोकसभा के चुनाव में इन्होंने हमारे उम्मीदवारों के साथ में सेक्युलर उम्मीदवार के सामने सेक्युलर आदमी खड़ा होगा तो बीजेपी को फायदा होगा, इन्होंने बीजेपी को फायदा पहुंचाया। इंपीचमेंट मोशन में इन्होंने क्या किया, भारतीय जनता पार्टी की मदद की। तो ये जो दोहरा चेहरा है आम आदमी पार्टी का, ये एक्सपोज हुआ है। जो हिपोक्रेसी है आम आदमी पार्टी की, जो ये नूरा कुश्ती खेलते हैं ना भारतीय जनता पार्टी के साथ में, वो नूरा कुश्ती एक्सपोज हुई है, ये मैं कहना चाहूंगा।
आतिशी, आप आम आदमी पार्टी पे इल्जाम लगा रहे हैं, आतिशी मेरे साथ है, मैं चाहूंगा आतिशी जी जवाब दें। अहंकार आम आदमी पार्टी में है, आम आदमी पार्टी बीजेपी के साथ मिल जाती है, इंपीचमेंट मोशन में बीजेपी के साथ खड़ी रही, जवाब दीजिए।
जी
<laughs> देखिए सुमित जी, शायद जो सपरा जी हैं वो दिल्ली के कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय माकन जी से परिचित नहीं हैं, उनकी बातचीत से ऐसा लग रहा है। क्योंकि अगर कोई दिल्ली में मिलजुल के काम कर रहा है, जो जहाँ पे आम आदमी पार्टी की सरकार है वो कांग्रेस और बीजेपी हैं, बराबर से तालमेल से अजय माकन जी और बीजेपी के नुमाइंदे एलजी साहब पिछले 2-3 सालों से काम करते आए हैं।
शाबाश, इसके अलावा आप कुछ बोल नहीं सकते।
अजय माकन जी कंप्लेंट डालते हैं आम आदमी पार्टी की किसी पॉलिसी के खिलाफ, उस पॉलिसी को फिर एलजी साहब रोक देते हैं। जिस प्रकार से इलेक्शन कमीशन के बारे में कांग्रेस की सेंट्रल लीडरशिप कहती है कि इलेक्शन कमीशन बायस्ड है, उसी डिसीजन पे जब 20 आम आदमी पार्टी के एमएलएज को डिस्क्वालीफाई किया जाता है तो अजय माकन जी लड्डू बांटते हैं।
जी जी,
उन्हीं की शिकायत शामिल थी हमारे पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज के डिस्क्वालिफिकेशन में।
नहीं तो अगर आपके एमएलए गैर वाजिब काम करेंगे और उनको रिजेक्शन होगा तो क्या कांग्रेस पार्टी उसका अफसोस मनाना चाहिए?
तो पहली बात, दिल्ली में तो कांग्रेस और बीजेपी में कोई भी अंतर नहीं है। कांग्रेस ने पूरी मेहनत करी।
कांग्रेस पार्टी ने गलत काम आपके विधायक करें और उनको अगर उसकी सजा कोई मिले तो कांग्रेस पार्टी क्या अफसोस मनाए आपके साथ आके घर पे?
देखिए कांग्रेस की तो देखिए आम आदमी पार्टी के विधायकों के खिलाफ जो आम आदमी पार्टी के विधायकों के खिलाफ जो जो झूठे केस हुए, जो आज रोज रोज जो रोज रोज झूठे केसेस आम आदमी पार्टी के विधायकों पे लग रहे थे, वो आज रोज फास्ट ट्रैक कोर्ट्स में गिरते जा रहे हैं, एक भी केस खड़ा हुआ नहीं बचा।
नहीं, क्या चाहते क्या आप, हम आपके घर पे आके अफसोस मनाएं?
लेकिन कांग्रेस ने हर ऐसे झूठे केस पे मिठाई बांटी है। पर आप दिल्ली कांग्रेस को तो छोड़ ही दीजिए, आज अगर आप राष्ट्रीय कांग्रेस के नेतृत्व को भी देखिए तो शायद महागठबंधन बनने में, Modi जी का विरोध करने में अगर सबसे बड़ी बाधा है तो वो कांग्रेस है।
बिल्कुल ठीक बोल रही हैं, वेरी ट्रू।
देश के संघीय ढांचे पर जब हमला हुआ, वो दिल्ली और आम आदमी पार्टी की बात नहीं थी, परंतु जिस तरह से बीजेपी ने दिल्ली में चुनी हुई सरकार को काम करने नहीं दिया, जब एक मुख्यमंत्री और एक उप मुख्यमंत्री धरने पे बैठे, सुन लीजिए,
जब आप ऐसी भाषा बोलते हैं तो आप इनडायरेक्टली भारतीय जनता पार्टी की मदद कर रहे हैं, ये भी सोचिएगा कि जनता देख रही है कि आप किस तरह से टैक्टफुली भारतीय जनता पार्टी की बी टीम बन के काम कर रहे हैं।
जब देखिए आप देखिए, ये बहुत स्पष्ट है कि कांग्रेस पार्टी Modi के विरोध में, प्रधानमंत्री के विरोध में सबसे बड़ी बाधा है।
ये भी जनता देख रही है, भारत की जनता देख रही है। इसीलिए पंजाब में आपकी हालत खराब हुई है। आज पंजाब में आम आदमी पार्टी की हालत क्यों खराब हुई है?
जब अरविंद केजरीवाल धरने पे बैठते हैं, जब मनीष सिसोदिया जी धरने पे बैठते हैं, सर सपरा जी सुन भी लीजिए एक मिनट, सपरा जी एक मिनट सुन भी
क्योंकि पंजाब की जनता ने देखा है कि आप भारतीय जनता पार्टी और अकाली दल का वहां पर समर्थन इनडायरेक्टली करते हो। ये तमाम सारी चीजें देखने के बाद आपकी जो वैल्यू है पंजाब में किस
सापरा जी, आप जब
लीजिए।
तरह से
बोल रहे थे तो आतिशी
सपरा जी,
आप बिखर रहे हो वो आपको
ने कुछ नहीं बोला था।
जब टीएमसी और लेफ्ट जैसे
पता है।
सापरा जी, किसी ने आपके बीच में नहीं बोला था।
पार्टीज एक साथ आ सकते हैं, तो जब
You have to listen to this.
Okay,
संघीय ढांचे पे हमला होता है, बिल्कुल
बोलिए आतिशी, कंप्लीट करिए, मैं आता हूं सुधांशु जी।
जब संघीय ढांचे पे हमला होता है और जब आम आदमी पार्टी की चुनी हुई सरकार को दिल्ली में काम करने नहीं दिया जाता, तो देश भर से पार्टियां साथ में आती हैं, टीडीपी साथ में आती है, जनता दल जेडीएस साथ में आती है, जहां तक कि जो घोर विरोधी रहे लेफ्ट पार्टीज और टीएमसी भी साथ में आके सपोर्ट करती हैं दिल्ली की चुनी हुई सरकार का, परंतु वहां पे कांग्रेस एक शब्द नहीं बोल सकती है।
बिल्कुल सबने देखा था,
तो जब Modi की सरकार का, जब प्रधानमंत्री का सबसे बड़ा हमला होता है एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड स्टेट गवर्नमेंट पर, तो कांग्रेस बिल्कुल चुप्पी साधे रहती है। आज भी अगर आप देखिए, जब आपका राष्ट्रपति का चुनाव हुआ था, आपने समर्थन मांगा नहीं था, आम आदमी पार्टी ने खुद दिया था। जब अरुणाचल प्रदेश में प्रेसिडेंट्स रूल लगा था, जब उत्तराखंड में प्रेसिडेंट्स रूल लगा था, आपने हमसे समर्थन मांगा नहीं था, आम आदमी पार्टी ने खुल के बीजेपी का विरोध किया था।
सही बोल रही हैं आतिशी।
परंतु आज जब डिप्टी स्पीकर का
तो अभी क्या हो गया,
माफी के साथ
चुनाव था, जब आम आदमी पार्टी ने
आज क्या हो गया
सापरा
स्पष्ट किया कि अगर
था, आज
साहब
राहुल गांधी
आपका अहंकार बाहर आ गया।
पूरी एकता तार तार है,
अरविंद केजरीवाल जी को
नहीं, अभी
महागठबंधन की
अरविंद केजरीवाल से
अभी अभी
एकता तार तार है।
अगर सपोर्ट मांगेंगे तो हम
आपका अहंकार
ये
करेंगे,
बाहर आ गया।
महागठबंधन की तस्वीर
परंतु आपका अहंकार है जो ये महागठबंधन
नहीं, ये
हिंदुस्तान के आवाम इस वक्त
बनने से रोक रहा है।
अचानक अरविंद केजरीवाल जी का अहंकार बाहर क्यों आ गया, इस पे उत्तर दीजिए ना।
लाइव टीवी पर देख रही है। दो पार्टियां जो Modi विरोध के नाम पर हैं, लेकिन यहां कैसे एक दूसरे के ऊपर हावी होना चाहती हैं, इस उपसभापति के चुनाव ने ये बात बिल्कुल साफ कर दी। और ये बात मानी जाएगी सापरा साहब, आप माने या ना माने, बीके हरिप्रसाद कांग्रेस के उम्मीदवार थे, rahul gandhi के उम्मीदवार थे। जब आम आदमी पार्टी कह रही है कि हम वोट देने को तैयार हैं, एक फोन कर लीजिए, आपने फोन तक नहीं किया।
क्या मतलब है इस बात का? यह साफ दिखाता है कि पार्टी के अंदर आम आदमी पार्टी को लेकर तनाव है, मतभेद है। जंतर मंतर पर भी तय किया जाता है। भी एक हफ्ते पहले की बात है कि पहले अरविंद केजरीवाल आके चले जाएंगे, फिर राहुल जी स्टेज पर आएंगे।
आम आदमी पार्टी का जो हाल पंजाब में हो रहा ना, वो इधर होने वाला दिल्ली में।
सापरा साहब, हिंदुस्तान की आवाम बुद्धू नहीं है, वो देखती है आपकी इन चीजों को। और अगर आपको आम आदमी पार्टी से दिक्कत है,
नहीं, बुद्धू नहीं है तो पंजाब की आवाम बुद्धू नहीं है।
हिंदू देख लिया सबने, बीके हरिप्रसाद के लिए आप अपने वोट इकट्ठे नहीं कर पाए।
मैं वही बोल रहा हूं कि जो पंजाब में हाल हुआ है ना, वो हाल दिल्ली में होने वाला आम आदमी पार्टी का।
सुधांशु त्रिवेदी, आज की इस बहस ने, आज की इस तस्वीर ने क्या साफ कर दिया जो आम आदमी पार्टी कह रही है कि कांग्रेस पार्टी के नेता rahul gandhi सबसे बड़ा रोड़ा है mahagathbandhan की एकता में?
देखिए, मैं एक बात बहुत स्पष्ट करना चाहता हूं कि आज का जो चुनाव था उससे स्पष्ट हो गया कि सड़क से लेके संसद तक, जन भावना को समझने से लेके संसदीय प्रबंधन तक, हर जगह कहीं भी विपक्ष में कोई एकता, सामंजस्य, समन्वित दृष्टिकोण यानी इंटीग्रेटेड आउटलुक कहीं कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा है। आज की इस घटना में मैं कहना चाहूँगा कि हरिवंश जी को तो हम बधाई देना चाहेंगे ही, दोनों तरफ हरि थे, प्रधानमंत्री जी ने कहा। और सुमित जी, यदि एक ही शब्द दो जगह हो और दोनों का अर्थ अलग अलग हो तो हिंदी साहित्य में उसे यमक अलंकार कहते हैं। तो आज के दोनों हरियों के लिए तो हमें वही पंक्ति याद आती है, हरि हरि से हरि देख को, हरि बैठे हरि पास, और ये हरि हरि में जा मिले वो हरि हुए उदास। तो वो एक उदासी हम समझ सकते हैं, मगर आज सिर्फ हरि उदास नहीं हुए हैं, उनके पीछे वाले rahul gandhi जी भी उदास हो गए। उनको भी ये समझ में आने लगा है कि अब मैं क्या करूं। उन्हें स्पष्ट रूप से व्यवस्थित ढंग से ना फ्लोर मैनेजमेंट दिखाई पड़ रहा है, ना पब्लिक का मैनेजमेंट दिखाई पड़ रहा। मैं ईमानदारी से एक और बात करना चाहता हूं, आम आदमी पार्टी और उनसे जिस भी प्रकार का उनका आपस का मतभेद है वो अपनी जगह है।
जी
हाँ, ये मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, आम आदमी पार्टी के लिए भी एक विचित्र स्थिति हो गई कि जिन लोगों को वो सबसे अधिक ये मानते थे कि विरोध करना, एक ज़माना था लिखित में समर्थन मांगा था आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस पार्टी से 2013 में, आज उन लोगों के बीच में ये स्थिति हुई, उस पर मुझे कोई टिप्पणी नहीं करनी। मुझे सिर्फ एक बात कहनी है, भाई, जब आप अपने सांसदों का सही समर्थन लेकर व्यवस्थित ढंग से आगे नहीं बढ़ सकते तो देश को व्यवस्थित ढंग से आगे बढ़ने का कैसे दम भरते हैं, ये हमारी समझ से बाहर।
नीरज जी, मैं आपके पास आना चाहूंगा बधाई के साथ। आपकी पार्टी का नेता हरिवंश जी हमारी जमात से आते हैं, पत्रकार रहे हैं, हम सब उनकी बहुत श्रद्धा से उनका बहुत इज्जत करते हैं हम लोग। मैं ये जानना चाहूंगा नीरज जी, क्या जो काम नीतीश जी ने किया, अरविंद केजरीवाल को फोन किया, क्या हमको आपके समर्थन की ज़रूरत है? बीजू जनता दल क्या नवीन पटनायक जी को फ़ोन किया, हमको आपके समर्थन की ज़रूरत है क्या? क्योंकि जो मैं बहस कर रहा हूँ वो इसी पे चल रही है कि mahagathbandhan की पोल खुल गई। क्या rahul gandhi का एरोगेंस कि मैं अरविंद केजरीवाल से बात नहीं करूंगा, इसने मदद की सत्ता पक्ष की?
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण अगस्त क्रांति दिवस के दिन बिहार से Rajya Sabha के नामित सांसद और बौद्धिक जगत के महत्वपूर्ण हस्ताक्षर, एक क्षेत्रीय पार्टी हमारी पार्टी है, लेकिन दूरदर्शी सोच हमारे नेता का है कि हरिवंश जी जैसा हमने एमपी बनाया तो आज हमको ये मौका मिला, आज़ादी के बाद पहली बार हम उपसभापति के पद पर नामित हुए। और दूसरा महत्वपूर्ण सवाल है कि देखिए, कांग्रेस पार्टी वैचारिक संक्रमण में है, अब इसको पता नहीं चल पा रहा कहाँ जाएं। भाई, जो पार्टी भ्रष्टाचार के सवाल पर पार्लियामेंट में ऑर्डिनेंस फाड़ती हो, वह भ्रष्टाचार का आरोप लगने के बाद डिनर और लंच करते हैं उनके नेता। भाई, क्षेत्रीय पार्टियों की भूमिका को इनकार करना यह अहंकार है ना।
नहीं, नीतीश कुमार जी ने कहा था कि आरएसएस मुक्त भारत चाहिए हमको, फिर जाके आरएसएस की गोद में बैठ गए हैं, फिर जाकर के Modi जी की गोद में बैठ गए।
भाई, अहंकार किसको कहते हैं? अखिल भारतीय कांग्रेस पार्टी राष्ट्रीय पार्टी थी। आज अरे पूरी बात कहने पंडित नेहरू ने कहा था, पंडित नेहरू जी ने कहा था कि भ्रष्टाचार को शिष्टाचार बना लो, देह व्यापार के आरोपी जिसका पीए हो उसके साथ लंच और डिनर करो, सजा याफ्ता जो रहे उसके साथ गठबंधन कर लो।
आरएसएस मुक्त कहा था कि नहीं कहा था? नहीं, ये बताइए कि नीतीश कुमार जी ने आरएसएस मुक्त भारत कहा था कि नहीं कहा था? नहीं, ये Modi जी के साथ इनके डीएनए कब से मैच होने लग गए?
अरे पंडित नेहरू से लेकर इंदिरा जी की तो आत्मा कराह रही होगी।
नहीं, ये बताइए कि Modi जी का और नीतीश कुमार जी का डीएनए में फर्क था, अब डीएनए कैसे मैच हो गए?
भैया, Rahul Gandhi जी ने ऑर्डिनेंस फाड़ा था कि नहीं, ये बोलिए।
नहीं, इशरत जहां बिहार की बेटी थी और Modi जी के लिए आतंकवादी थी, अब नीतीश कुमार जी के लिए क्या है?
अरे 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 हमारा डीएनए तो वही है जो डेली न्यू एसेट्स बना रहा था। हमने कहा कि यह मंजूर नहीं है।
बिहार की बेटी है या क्या है?
अरे आपको सीखना चाहिए, डेली न्यू एसेट्स डीएनए की नई परिभाषा है, जरा उसको।
नहीं, ये सारी बात आपको जनता ने मैंडेट दिया था, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ मैंडेट दिया था, आप जाकर के उसी भारतीय जनता पार्टी की गोद में बैठ गए हैं।
अरे मैं बोल रहा हूं, मैं आ रहा हूं उस पर, मैं आ रहा हूं,
बिहार की जनता के साथ विश्वासघात
सापरा
आपके हर प्रश्न का मैं जवाब दूंगा।
किया है, बिहार की जनता
साहब, आप
जनता ने
के
सबको डिस्टर्ब
अगर
साथ
कर रहे हैं।
मैंडेट दिया था तो
विश्वासघात किया है।
सापरा साहब सबको
7 कमिटमेंट
तो आपको ये समझना,
डिस्टर्ब कर रहे हैं। बिल्कुल
पर, 7 निश्चय पर
आप बहुत ज्यादा पढ़ाइए मत
बिल्कुल।
आज भी वह कायम
नीरज
जनता को,
है। अरे आप
जी, सापरा साहब एक एक करके, मैं आप दोनों के पास
बहुत ज्यादा पढ़ाइए मत
पहले बताइए ना।
लौटूंगा, आप दोनों के पास लौटूंगा।
जनता को। अगर एक उंगली
नवाब मलिक, आपकी इजाजत से, मेरी मजबूरी है, इस वक्त हेडलाइंस लेनी पड़ेगी। इस वक्त की हेडलाइंस देखते हैं।
अगर आपके एमएलए गैर वाजिब काम करेंगे और उनको रिजेक्शन होगा तो क्या कांग्रेस पार्टी उसका अफसोस मनाना चाहिए?
पहली बात, दिल्ली में तो कांग्रेस और बीजेपी में कोई भी अंतर नहीं है। कांग्रेस ने पूरी मेहनत करी।
कांग्रेस पार्टी ने गलत काम आपके विधायक करें और उनको अगर उसकी सजा कोई मिले तो कांग्रेस पार्टी क्या अफसोस मनाए आपके साथ आके घर पे?
देखिए कांग्रेस की तो देखिए आम आदमी पार्टी के विधायकों के खिलाफ जो आम आदमी पार्टी के विधायकों के खिलाफ।
नहीं, क्या चाहते क्या आप हम आपके घर पे आके अफसोस मनाएं?
डिबेट में आगे बढ़े उसके पहले नतीजे देखते हैं, जनता क्या कह रही है जो इस डिबेट में हमारे साथ लाइव जुड़ी है। उपसभापति चुनाव ने साबित किया कि Modi नीति से राहुल पार नहीं पा सकते। हाँ कहने वाले 88%। एसएमएस पोल में और ट्विटर पोल के नतीजे भी आपके सामने स्क्रीन पर हैं। ट्विटर पोल में भी हाँ कहने वालों की तादाद ज्यादा है, 84% इसमें भी हाँ में जवाब दे रहे हैं कि Modi नीति राहुल की नीति पर हावी है, एक तरफा तौर पर हावी है। नवाब मलिक साहब, मैं आपके साथ इस सेगमेंट की शुरुआत करना चाहूंगा। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहता हूं, जो कुछ हमने देखा बीते सेगमेंट में, जिस तरीके से आम आदमी पार्टी की जो शिकायत है कांग्रेस के आला नेतृत्व से, क्या आपको लगता नहीं कि वो जायज है? कांग्रेस के नेताओं को समर्थन पाने की कोशिश करनी चाहिए थी, जैसा कि अमित शाह या नीतीश कुमार जी ने किया?
इसका जवाब तो देता हूँ। पहले मैं सुधांशु जी ने जो दोहा पढ़ा था कि हर बोले हर ने सुना, हर गए हर के पास, वे तो हर में गए हर वह उदास।
ठीक,
इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है मेंढक बोला सांप ने सुना, सांप मेंढक के पास गया, मेंढक पानी में चला गया, सांप उदास हो गया। सुधांशु जी, जानवर से उपाधि देने का काम बंद करें। यही भाषा बोल रहे थे योगी जी, यही भाषा अमित शाह जी बोले। कभी कुत्ता कुत्ती बोलोगे, कभी सांप बोलोगे। मुझे लगता है ये अहंकार है, इस भाषा का प्रयोग ना करें। देश में बहुत सारे लोग इस दोहे को समझते हैं, ये उचित नहीं है। हाँ, जहाँ तक कांग्रेस का सवाल है, सहयोग मांगना चाहिए था। जब आप उम्मीदवार उतारते हैं तो अगर कोई आपको वोट दे या ना दे, सहयोग मांगने का काम करना चाहिए था। और कांग्रेस की कहीं ना कहीं ये गलती है, ये हम स्वीकार करते हैं। लेकिन कुल मिला के जो आज के नतीजे हैं, ये नतीजे बीजेडी और टीआरएस की भूमिका पर निर्भर थे। उन्होंने जैसे भूमिका ले ली, वे सहयोगी जो एनडीए में आंख दिखाने वाले थे, शिवसेना हो या अकाली दल हो, जब आंकड़े जुटते हुए नजर आए तो उन्होंने अपनी भूमिका बदल दी।
बिल्कुल
ये सारा जो है आज का नतीजा, ये आगामी लोकसभा और विधानसभा के जो तेलंगाना में और जो चुनाव होने वाले हैं उड़ीसा में, उसके मद्देनज़र सारी परिस्थितियां बनी है। निश्चित रूप से कांग्रेस को और प्रयास करना चाहिए था, आम आदमी पार्टी को अलग करके। ठीक है, आप किससे गठबंधन कब करेंगे, कहाँ करेंगे, लेकिन आज कहीं ना कहीं सहयोग मांगना चाहिए था, नहीं मांग के कांग्रेस ने गलती की है।
बिल्कुल। सपरा साहब जवाब दीजिए। बीजू जनता दल जो ममता बनर्जी के साथ दिखाई देता है, केसीआर जो ममता बनर्जी से मिलते रहते हैं, आप लोग Modi विरोध मोर्चे में थे और आज की तारीख में देखिए ये लोग Modi के साथ खड़े हैं और आपके उम्मीदवार को हरा दे रहे हैं। ये महागठबंधन के लिए और कांग्रेस की रणनीति के लिए सवालिया अंदाज नहीं है क्या? सवाल नहीं खड़े करते आपकी लीडरशिप क्वालिटी पर? सापरा साहब,
नहीं, देखिए सुमित जी, जो महागठबंधन की आप बात कर रहे हैं 2019 के हिसाब से, मेरे ख्याल से उसमें लार्जली क्या होगा, विचारधारा की लड़ाई होगी। उसमें एक महात्मा गांधी जी की विचारधारा होगी और उसके सामने गोडसे जी की विचारधारा होगी।
तो गोडसे की विचारधारा है बीजू जनता दल की, गोडसे की विचारधारा है केसीआर की, गोडसे की विचारधारा है अरविंद केजरीवाल जी की, गोडसे की विचारधारा है इन सब लोगों की जो आपको वोट नहीं कर रहे थे।
तो ये सभी पार्टियों को तय करना पड़ेगा। आम आदमी पार्टी को भी तय करना पड़ेगा। मैं ये कह रहा हूं कि आम आदमी पार्टी को भी तय करना पड़ेगा कि उनको गोडसे की विचारधारा के साथ खड़ा रहना है या महात्मा गांधी की विचारधारा के साथ खड़ा रहना है।
ये आप कह रहे हैं, आप बहुत बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं।
मैं ये कह रहा हूं, देखिए,
आप अपने आप को महात्मा गांधी बता रहे हैं और अपने विरोधियों को गोडसे बता रहे हैं।
सुमित जी मैं 2019 के हिसाब से बता रहा हूं, मैं 2019 के हिसाब से बता रहा हूं कि 2019 में ये लड़ाई होगी कि गोडसे की विचारधारा के साथ खड़े रहना है या महात्मा गांधी की विचारधारा के साथ खड़े रहना है।
ये आप डिफाइन करना चाह रहे हैं हिंदुस्तान की राजनीति का नया आयाम। जनता देख रही है। सापरा साहब, आतिशी जवाब देंगे आपकी बात का, आतिशी जवाब देंगे आपकी बात का, मैं कोई नहीं होता हूं। मैं जो समझा मोटा मोटी, आपने यही कहा कि हम गांधी जी की विचारधारा के हैं और जो बीजेपी विचारधारा को मानता है वो गोडसे के साथ खड़ा।
और 2019 में कौन किस विचारधारा के साथ खड़ा रहेगा,
आतिशी, जवाब दीजिए, क्यों आप गांधी जी की विचारधारा के साथ नहीं है सापरा जी के मुताबिक?
देखिए सपरा जी, ये बिल्कुल स्पष्ट है कि आज अगर आरएसएस का और Modi जी की जो पॉलिसीज़ हैं उनका विरोध करने में अगर कोई एक व्यक्ति है जो गठबंधन बनने से एक जुड़ा हुआ विपक्ष बनने में जो सबसे बड़ी बाधा है वो कांग्रेस पार्टी से आ रही है, कांग्रेस पार्टी के अहंकार से आ रही है। जब तक कांग्रेस पार्टी अपना अहंकार नहीं खत्म करेगी तब तक जिन कम्युनल फोर्सेस की आप बात कर रहे हैं, जिन गोडसे के गुट की आप बात कर रहे
कोई अहंकार नहीं है, ये आम आदमी पार्टी का अहंकार नजर आ रहा है। कांग्रेस पार्टी ने तो आपको
अरे अच्छा
हैं,
2013 में मदद किया
सापरा साहब
ये
था।
एक मिनट,
बिल्कुल
कांग्रेस पार्टी ने कर्नाटका
आतिशी, आतिशी
आप ही
के अंदर बड़ी
एक मिनट, आतिशी एक
सबसे ज्यादा इन
बड़ी पार्टी
मिनट।
फोर्सेस को बढ़ावा दे
होते हुए
सापरा साहब,
रहे हैं।
कर्नाटका के अंदर हमने मुख्यमंत्री का
सापरा साहब, सापरा
अगर आप में
पद जो है
साहब, आपको
अहंकार नहीं होता तो
वो जेडीएस को दिया है।
बीच में बोलने की बहुत आदत है
आप विरोधी
नहीं,
सापरा साहब, मेरे एक सवाल
पार्टियों को, जो विपक्ष की
कांग्रेस पार्टी का
का जवाब दीजिए।
पार्टियां हैं, उनको जोड़ सकती
अहंकार कहां से आ गया? केवल आम
सापरा साहब, can I have
थी, परंतु
आदमी पार्टी बोलेगी तो
Sapra साहब on screen?
आज कांग्रेस।
अहंकार हो जाएगा, ऐसा होता क्या?
Can I have Sapra साहब ऑन स्क्रीन? सापरा साहब, सापरा साहब सुनिए, सापरा साहब सुनिए, सापरा साहब मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए सापरा साहब, मैं आपको नहीं बोलने दूंगा, यह आपका मंच नहीं है सापरा साहब कि आप लगातार बोलते रहेंगे।
ये इतना बड़ा उदाहरण कांग्रेस पार्टी ने दिया कर्नाटका का इतना बड़ा उदाहरण दिया, उसके बाद भी कोई पार्टी बोलेगी कि ये हमारा अहंकार है, तो वो पार्टी गोडसे के साथ खड़ी है, गोडसे की विचारधारा के साथ खड़ी है, ऐसा मैं कहना चाहूंगा।
प्लीज प्लीज सापरा साहब, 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 मैं आपको नहीं बोलने दूंगा, आप नहीं बीच में बोलेंगे, आप सबको डिस्टर्ब कर रहे हैं।
नहीं, अगर कर्नाटका का उदाहरण के बाद भी आम आदमी पार्टी के नेता कहेंगे कि कांग्रेस पार्टी अहंकारी है, तो आम आदमी पार्टी गोडसे के साथ खड़ी है, गोडसे की विचारधारा के साथ खड़ी है।
बीते सेगमेंट में भी सबके बीच में आप बोले, आपको बोलने का बहुत शौक है। मेरे दो सवाल का जवाब दीजिए, सिर्फ दो सवाल का। अभी दूध का दूध पानी, सुनिए सुनिए सुनिए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
नहीं, शौक नहीं, मैं विचारधारा की बात कर रहा हूं। ये विचारधारा से पलट करके अगर बोलेंगे तो मैं जरूर टोकूंगा।
सुनने का सब्र करिए, सहिष्णु समाज में रहते हैं, सहिष्णु समाज में रहते हैं, सुनने का सब्र करिए।
जी
मेरे सवाल का जवाब दीजिए। hum to puchenge, hum to puchenge, कांग्रेस में अहंकार है कि नहीं?
बिल्कुल बिल्कुल टॉलरेंट समाज में है।
हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना? जवाब दीजिए, क्या हो गया? कांग्रेस में अहंकार है या नहीं?
किससे पूछ रहे हैं?
हाँ या ना?
मेरे
आप ही से पूछ रहा हूं सापरा साहब, हाँ या ना,
कांग्रेस पार्टी में कोई अहंकार नहीं है, और ये उसका सबसे बड़ा उदाहरण हमने कर्नाटका में दिया है, और दूसरा उदाहरण
हाँ या ना? नहीं है, नहीं है। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल, अगला सवाल, अगला सवाल। मैं आपकी बात को 100% सही मान रहा हूं, आप जो बोल रहे हैं सच बोल रहे हैं, गीता पर हाथ रखकर बोल रहे हैं, कांग्रेस पार्टी में अहंकार नहीं है, मैंने मान लिया एक सेकंड के लिए।
हमने दिया है इनको जब हमने 2013 में सपोर्ट किया दिल्ली में।
अब मेरे को बताइए, आप Narendra Modi जी के साथ गले मिलते हैं, नफरत की राजनीति दूर करने की बात करते हैं, और अरविंद केजरीवाल को कहते हैं कि मंच से उतर के जाओ तो Rahul Gandhi आएंगे। अरविंद केजरीवाल कहते हैं फोन करो हम समर्थन देंगे, तो आप कहेंगे हम फोन नहीं करेंगे। यह अहंकार है सापरा साहब, जनता देख रही है आपको आज।
नहीं, ये मंच से उतरने वाली बात किसने की है?
जंतर मंतर में क्या हुआ 2 दिन पहले, कोई किसी से छुपा नहीं है, किसी से छुपा नहीं है, सब जानते हैं।
मंच से उतरने वाली बात किसने की है? सुमित जी, ये सब बातें करके कोई उपयोग नहीं है।
तो आज आपको मौका दे रहा हूं मैं, आतिशी जी से, आतिशी जी आपके साथ स्क्रीन पर हैं, माफी मांग लीजिए, आतिशी जी के साथ माफी मांग लीजिए सापरा साहब।
सवाल ये है, हमारा कहीं अहंकार नहीं है। ये अगर होता तो हम 2013 में इनको मदद नहीं करते सरकार बनाने में, ये इतिहास में जमा हो जाते।
सापरा साहब, दो प्रवक्ताओं के बीच की बातें मैं हट जाता हूं, आतिशी जी के साथ माफी मांग लीजिए।
अगर हमारा अहंकार होता तो हम जेडीएस को मुख्यमंत्री का पद नहीं देते। ये भी बात रखिए, कांग्रेस पार्टी ने कभी अहंकार नहीं किया, कांग्रेस पार्टी ने
सापरा साहब, आतिशी जी से माफी मांग लीजिए, कह दीजिए अहंकार नहीं है,
देखिए
हमेशा झुककर राजनीति
आप गले मिलने को
सुमित जी,
की है।
तैयार है अरविंद केजरीवाल से, बोल दीजिए आज बात खत्म, दूध का दूध पानी का पानी।
नहीं,
हाथ बढ़ाइए कम से कम स्क्रीन पर ही सही।
हम कांग्रेस पार्टी में कोई अहंकार नहीं है, कांग्रेस पार्टी में कभी अहंकार रहा नहीं और आगे भी नहीं रहेगा।
झूठ, आप अभी भी गले नहीं मिल रहे हैं, आप अभी भी अहंकार दिखा रहे हैं। आप
ये तो
मैं आपको कह रहा हूं कि हमने बड़े बड़े
आतिशी हंस रही हैं,
सुमित
उदाहरण देश को दिए।
सापरा साहब आतिशी हंस रही हैं।
आप चाहे ये
जी एक चीज कहना चाहूंगी मैं।
जी आतिशी
चर्चा कितनी लंबी कर लें, लेकिन देश को जो उदाहरण कांग्रेस पार्टी ने दिए
सुमित जी, मैं एक चीज कहना
जी बोलिए।
हैं
चाहूंगी, आप सपरा जी को शांत करा दीजिए।
आतिशी, Atishi turn, Atishi turn.
संवेदनशीलता के और अहंकार नहीं होने के,
Sumit जी, मैं एक चीज कहना चाहूंगी।
Sapra साहब, you are exposed today.
वो उदाहरण तो लोगों ने देखे ना,
Atishi turn.
Sumit ji, आज सपरा साहब के व्यवहार ने ये प्रमाण दे दिया है कि कांग्रेस में कितना अहंकार है।
जनता ने उदाहरण देखे हुए हैं।
सपरा साहब जिस तरह से शो को नहीं चलने दे रहे हैं, बाकी प्रवक्ताओं को बोलने नहीं दे रहे हैं, आज के दिन में ये आपके शो में बाधा बन गए हैं।
नहीं, आपके गलत बोलने पर मैं बीच में बोल रहा हूं, आप अपनी बात रखिए ना।
उसी तरह से ये गठबंधन बनने में भी सबसे बड़ी बाधा कांग्रेस पार्टी है।
आप किस तरह से हमको अहंकारी बोल सकते हैं जब हमने खुद प्रमाण दिया है 2013 में आपकी सरकार बना के, आपकी सरकार में आपको मदद की है, ये क्या हमारा अहंकार था?
जिस तरह से सपरा साहब का अहंकार शो पे दिख रहा है, उसी तरह से rahul gandhi जी का अहंकार दिख रहा है कि वो आम आदमी पार्टी का समर्थन मांगने को तैयार ही नहीं है।
आप इतनी बात बता दीजिए कि जब 2013 में आपका जन्म हुआ तब आम आदमी पार्टी को हमने अगर मदद की तो वो हमारा अहंकार है क्या?
कांग्रेस का अहंकार इस बात से दिख रहा है कि जब भारत के फेडरल स्ट्रक्चर पे अटैक होता है तो कांग्रेस बोलने को तैयार नहीं होती है।
इसके ऊपर आप उत्तर दीजिए ना। मतलब जब हमने आपका फायदा किया, आपके मुख्यमंत्री बने, पहली सरकार आपकी
हंस रहे हैं सुधांशु जी, सुधांशु त्रिवेदी,
सपरा जी,
बनी,
सुधांशु त्रिवेदी मुस्कुरा रहे बैठे
सपरा जी,
तब आपको
बैठे
सपरा जी, अगर आप
पसंद आया
कि कितना आसान
किसी को
और आज
मैच हो गया हमारे
बोलने नहीं देंगे, आप
अहंकार हो गया।
लिए ये, हमको कुछ करने की जरूरत ही नहीं, आपस में लड़े जा रहे हैं।
अहंकार का, कांग्रेस का प्रमाण हर क्षण देते जा रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू का काम कितना आसान कर रहे हैं आप लोग, कैसे 19 की लड़ाई लड़ेंगे, सिर्फ
नहीं, ये अहंकार वाली बात तो मैं बिल्कुल तरीके से
हम नहीं लड़ रहे हैं सुमित जी।
7-8 महीने का वक्त बाकी है।
खारिज करूंगा।
सुधांशु जी, ममता बनर्जी जो कांग्रेस में थी, कांग्रेस छोड़ के गई, कांग्रेस की मुखालफत की, नेतृत्व की मुखालफत की, उनके साथ हाथ मिला रहे हैं।
उल्टा ये अहंकार जो आम आदमी पार्टी का अहंकार है।
शरद पवार जी अलग पार्टी बनाते हैं, कांग्रेस से अलग होकर उनके साथ हाथ मिला लेते हैं। अरविंद केजरीवाल कहते हैं कि हम हाथ मिलाने को तैयार हैं, पर rahul gandhi कहते हैं नहीं भैया मेरे हाथ तो बंधे हुए हैं। क्या मतलब है इस बात का? ये अहंकार नहीं तो क्या है सुधांशु जी?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी टीडीपी से हाथ मिला लेना।
देखिए, ऐसा है, महाभारत में जब युधिष्ठिर
जी बोलिए।
से यक्ष प्रश्न पूछा गया तो ये पूछा गया कि मनुष्य क्या खाता है भोजन, ईश्वर क्या खाता, अहंकार। तो आप देख रहे हैं अहमन्यता का जो अहंकार है, दोनों के बीच का द्वंद्व युद्ध बहुत साफ नजर आ रहा है। ये तो कहते हैं coming events cast their shadows before, अंग्रेजी में कहावत है।
Sudhanshu Trivedi, अहंकार तो भारतीय जनता पार्टी का देखिए, चंद्रबाबू नायडू जी को पूछिए, आंध्र प्रदेश का हर एक मेंबर पार्लियामेंट रोज वहां पर महात्मा गांधी जी की मूर्ति के नीचे खड़ा होता है और आपका अहंकार है जो वो टूटता नहीं है।
दिखाई पड़ रहा है कि जब रात है इतनी मत वाली तो सुबह का आलम क्या होगा। हम दोनों में से किसी का के पक्ष में नहीं बोल रहे हैं, आप दोनों खुद तय कर लीजिए कि बड़ा अहंकारी कौन है। एक कांग्रेस पार्टी थी, मैं याद दिलाना चाहता हूं, एक कांग्रेस पार्टी थी एक दौर में, राजीव गांधी जी के जमाने में हमारे लिए कहा था कि हमारा तो परिवार नियोजन हो गया भाजपा का, हम दो हमारे दो।
आप पूछिए उद्धव ठाकरे को कि भारतीय जनता पार्टी का अहंकार क्या है, पूछते क्यों नहीं? अकाली दल को पूछिए, भारतीय जनता पार्टी
एक आम आदमी पार्टी है जिसने राजनीति में आने से पहले इतना अहंकार भरा बयान दिया था कि सारी संसद चोर है और सिर्फ हम आएंगे तो ठीक करेंगे।
देखिए कहां पहुंच गए।
और उसके बाद तो नाना प्रकार के जितने प्रकार के आरोप संभव हैं वो सब प्रकार के उनके विधायकों के ऊपर लग गए। तो मेरा मानना है अहम का क्या प्रभाव होता है वो दिखाई पड़ा। दूसरी बात मैं विनम्रतापूर्वक नवाब मलिक जी से कहना चाहूंगा, साहब वो दोहा का अर्थ आपने बहुत सही बताया, पर उस दोहे में हम कहाँ हैं? हम भी हैं भाई। हमारी तुलना, यदि मेरा उद्देश्य किसी जानवर से तुलना करना नहीं था, पर अगर है तो हमारी तुलना तो निरी मेढक से है भाई। बचे हुए तो हम हैं, हम जाके समुंदर में मिलकर स्थायी हो गए, उदास दूसरे हरि के पास आई। इसलिए वो एक प्रतीकात्मक बात थी जो कि यथार्थ तो मैं कहना चाहूंगा कि साहब विपक्ष के जो बड़े नेता, दिग्गज नेता लीड ले रहे थे, वो क्या हुआ? मैं नहीं मानता कि शरद पवार जी जैसा मतलब मजा हुआ नेता, यदि उन्हें पूरा मौका मिलता तो वो कुछ लोगों को जोड़ नहीं पाते। फिर सवाल कांग्रेस से पूछना चाहिए कि कितना मौका दिया था, कितना दिल खोला था। अब मुझे लगता है वो बात शायद खोलकर बोलना यहां मलिक साहब के लिए संभव नहीं होगा, और सापरा साहब भी उसके ऊपर कुछ किंतु परंतु लगाकर बात करेंगे। परंतु मैं अंत में सिर्फ ये कहूंगा, आज स्थिति साफ हो गई है कि लोकसभा में तो जनता ने हमें स्पष्ट रूप से जनादेश दे दिया था। आज जनता के बीच विश्वास खोने के बाद विभिन्न राजनीतिक दलों के बीच में भी विपक्ष अपना विश्वास खोता जा रहा है और Modi जी के प्रति विश्वास
नीरज जी, ये बार बार कहा
ये
उत्तरोत्तर बढ़ता जा रहा है।
गया।
भूल गए कि कितने
जी।
एक मिनट सापरा साहब, एक मिनट, और लोग भी हैं, एक मिनट।
उपचुनाव आप हारे हैं, 28 में से 23 उपचुनाव हारे हैं।
अच्छा नवाब मलिक जवाब देना, नीरज जी मैं आता हूं, नवाब मलिक जवाब देना चाह रहे हैं सुधांशु जी की बात है। नवाब मलिक पहले आप 30 सेकंड्स।
नहीं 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 सुधांशु जी, हम लोगों को सांप ना बोलें, हमें कुत्ता कुत्ती ना बोलें। आप क्या बनना चाहते बने, पर हमें आपत्ति रहेगी। जहाँ तक सवाल है पवार साहब का, आपने कहा निश्चित रूप से पवार साहब ने पटनायक जी से बात की, उन्होंने कहा कि मैंने पहले शब्द दे दिया है, परिस्थितियाँ स्पष्ट हो गई कि नंबर जो है ये नहीं जुट पाएगा और इसमें कोई दो मत नहीं है कि हम बहुत आत्मविश्वासी थे कि जीत जाएंगे। पूरा खेल टीआरएस और बीजेडी के मतों पर था और जो बीजेपी ने जेडीयू के उम्मीदवार आगे रखकर उन्हें जुटाया साथ में, उससे नकारा नहीं जा सकता। लेकिन जिस तरह से कहा जा रहा है कि विपक्ष में पूरी तरह से फूट पड़ गई, आप देखिए पूरे देश का विपक्ष एक हो गया है। तीन ही राज्य हैं जहां पे आज समस्या नजर आ रही है। उड़ीसा में कांग्रेस, बीजेपी और बीजेडी है, लड़ाई कांग्रेस और बीजेडी के बीच। तेलंगाना में टीआरएस से कांग्रेस लड़ रही है। अभी हम उदाहरण देख रहे हैं दिल्ली को लेकर घमासान इसी चैनल पे हो रहा है। तो दो तीन राज्यों में जो परिस्थितियां हैं उसके अलावा पूरे देश में एकमत बना हुआ है। और इस चुनाव में ये स्पष्ट हो गया कि कांग्रेस के 50 वोट थे, 55 वोट उन्हीं दलों ने डाला जो एक साथ आने वाले लोग थे।
नहीं, अगर एक मत था नवाब भाई तो आपने अपना उम्मीदवार क्यों नहीं उतारा? पहले तो आपके उम्मीदवार का नाम आया था, आपने क्यों नहीं अपना उम्मीदवार उतारा नवाब मलिक जी? पहले तो आपके उम्मीदवार का नाम आया था।
नहीं नहीं, हमने बता दिया ना कि जहां, जरा सुन देखिए, हमने बता दिया, नहीं, हमने बता दिया कि बीजेडी और टीआरएस कांग्रेस के साथ दिखते हुए नजर नहीं आना चाहते। उनकी लड़ाई साफ सीधे कांग्रेस पार्टी से है, इसलिए वो अपनी भूमिका उन्होंने ली और वो बीजेपी के साथ भी नजर नहीं आना चाहते थे, इसलिए जेडीयू ने कहीं ना कहीं उम्मीदवार खड़ा किया।
ये फिर विपक्ष कहां एक हो रहा है? फिर विपक्ष कहां एक हो रहा है Modi के खिलाफ?
तो वही तीन राज्य छोड़ के पूरे देश में तो एक हो रहा है ना।
तो ये आपको लग रहा है
आप तीन राज्य छोड़ दें तो पूरे देश में अलग अलग राज्यों में तो कहीं ना कहीं गठबंधन बन गया है।
जी। सुधांशु जी 10 सेकंड, मुझे ब्रेक की तरफ जाना है। सुधांशु जी
मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि कितना अंतर्विरोध है वो तो अभी शुरू हो गया। आपने कहा 3 राज्यों के बीच में सब कुछ एक है, ये तो Rajya Sabha में दिख गया, 3 राज्यों में मतभेद क्या था। आने दीजिए लोकसभा और दिख जाएगा।
ठीक ठीक
इससे बहुत साफ हो गया है कि ये विपक्ष का तथाकथित महागठबंधन धरातल पे अंतर्विरोधों से ग्रसित है।
ठीक है, मैं ब्रेक के लिए आगे बढ़ रहा हूं। मैं आऊंगा आपके पास नीरज जी, प्लीज आपके सब्र के लिए शुक्रिया अदा करूंगा। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि तमाम राजनीतिक दल अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए, अपने गोल्स को पाने के लिए अपने अहंकार को कम करते हैं, अपनी ईगो को छोटा रखते हैं, दूसरे की ईगो की मसाज करते हैं। लेकिन यहाँ तो उल्टा हो रहा है। लालू यादव गले मिल सकते हैं अरविंद केजरीवाल से, जिनको वो भ्रष्ट भ्रष्ट कहते थे, लेकिन Rahul Gandhi अरविंद केजरीवाल को फोन नहीं कर सकते। कैसे होगी विपक्षी एकता? देखिए उस पर
Coming events cast their shadows before, अंग्रेजी में कहावत है।
Sudhanshu Trivedi, अहंकार तो भारतीय जनता पार्टी का देखिए, चंद्रबाबू नायडू जी को पूछिए, आंध्र प्रदेश का हर एक मेंबर पार्लियामेंट रोज वहां पर महात्मा गांधी जी की मूर्ति के नीचे खड़ा होता है और आपका अहंकार है जो वो टूटता नहीं है।
दिखाई पड़ रहा है कि जब रात है इतनी मत वाली तो सुबह का आलम क्या होगा। हम दोनों में से किसी का के पक्ष में नहीं बोल रहे हैं। आप दोनों खुद तय कर लीजिए कि बड़ा अहंकारी कौन है। एक कांग्रेस पार्टी थी, मैं याद दिलाना चाहता हूं, एक कांग्रेस पार्टी थी एक दौर में राजीव गांधी जी के जमाने में हमारे लिए कहा था कि हमारा तो परिवार नियोजन हो गया भाजपा का।
आप पूछिए उद्धव ठाकरे को कि भारतीय जनता पार्टी का अहंकार क्या है, पूछते क्यों नहीं? अकाली दल को पूछिए, भारतीय जनता पार्टी।
हम आगे बढ़े उसके पहले अब तक के नतीजे देख लेते हैं। जनता क्या कह रही है इस लाइव डिबेट में, आपके जवाब मेरे पास आ रहे हैं। उपसभापति चुनाव ने साबित किया कि Modi नीति से राहुल पार नहीं पा सकते, हाँ कहने वाले 87% हैं और ट्विटर पोल के नतीजे भी आपके सामने हैं। ज्यादातर लोग इसमें भी हाँ में जवाब दे रहे हैं। 89% पर पहुंच गया, बीती बार ये 84 पे था, 5% का इजाफा हुआ है। मैं आगे बढ़ूं उसके पहले एक तस्वीर आपको दिखाना चाहता हूं, ज़्यादा पुरानी तस्वीर नहीं है, आपको याद होगा नवंबर 2015 पटना की तस्वीर है। नीतीश कुमार जी का शपथ ग्रहण समारोह, लालू यादव जी और नीतीश जी ने मिलकर सरकार बनाई, कांग्रेस भी साथ थी। अरविंद केजरीवाल जी वहां पहुंचते हैं, बाकायदा लालू जी और अरविंद केजरीवाल मंच पर सबके सामने गले मिलते हैं। अपने आप में बड़ी घटना थी क्योंकि अरविंद केजरीवाल जी ने इन्हीं यूपीए सरकार के मंत्रियों के खिलाफ 2010, 11, 12 में आंदोलन शुरू किया था, जो बाद में आम आदमी पार्टी बना और कांग्रेस की सरकार को जाना पड़ा। लेकिन लालू यादव सब कुछ भूलकर अरविंद केजरीवाल को गले लगा लेते हैं। क्या यही बड़प्पन, नीरज जी मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या ये बड़प्पन था, क्या ये अहंकार था, या आज कांग्रेस पार्टी की चूक थी कि वो गले नहीं मिला पा रहे अरविंद केजरीवाल को?
देखिए, कांग्रेस पार्टी राजनीति के नए डीएनए में डेली न्यू एसेट्स, राजनीति के माध्यम से धनार्जन करो और सेकुलरिज्म का नारा लगाओ, और साथ ही साथ रस्सी जल गई है, ऐठन नहीं गया। अरे भाई, क्षेत्रीय पार्टियां इस देश की राष्ट्रीय आवश्यकताएं हैं। अगर गठबंधन की सरकार चलनी है, गठबंधन की नीति है, तो कांग्रेस पार्टी का ही सीधा अहंकार है।
आपके ऐठन की क्या बात करें, ये बताइए 2019 में बिहार में चेहरा कौन रहेगा?
भाई आज जो हमारा Rajya Sabha में जीत हुआ, अरे आप अरे
बिहार में Narendra Modi जी चेहरा रहेंगे या नीतीश कुमार जी रहेंगे चेहरा, ये तो बताइए।
अरे अरे उसमें कौन है? अरे आदरणीय
वो गिरिराज सिंह और जयंत सिन्हा वो lynch पुजारियों को फूल माला पहनाते, जेल में मिलने जाते हैं।
आदरणीय Narendra Modi ji रहेंगे और माननीय नीतीश कुमार जी रहेंगे, लेकिन आपको चेहरा कौन मान रहा है?
अच्छा, दो चेहरे। नीतीश कुमार जी ने तो कहा, नहीं, नीतीश कुमार जी ने तो कहा कि मेरा चेहरा रहेगा, आप कहा?
अरे आपको चेहरा मान रहा है आपका, आपके जो विपक्ष के महागठबंधन के लोग हैं वह Rahul Gandhi जी के डिनर पॉलिटिक्स, जो सेकुलरिज्म के लिए करप्शन आवश्यक है, ये आपकी सोच हो सकती है।
अरे नीतीश कुमार जी आपके ऊपर एक्शन ले लेंगे, ऐसा मत बोलिए भाई, ऐसा मत बोलिए, आपके ऊपर एक्शन हो जाएगा। नहीं, ये भी बता दीजिए कि गिरिराज सिंह जो फूल माला पहनाते हैं और जयंत सिन्हा फूल माला पहनाते हैं, गिरिराज सिंह जेल में मिलने जाते हैं वो लिंच पुजारियों को, तो लिंच पुजारियों का आप समर्थन करते हो?
कांग्रेस के मित्र को राजनीतिक ब्लड प्रेशर हो गया है आज के हारने के बाद। आज Rajya Sabha में हारे हैं ना, तो राजनीतिक रक्तचाप के शिकार हैं।
लिंच पुजारियों का नीतीश कुमार जी समर्थन करते हैं?
अरे आप क्या बोलिएगा, जो भ्रष्टाचारी के साथ रहता हो, दुराचारी के साथ गठबंधन बनाता हो, वो सेकुलरिज्म की लड़ाई लड़ेगा।
अरे जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे के साथ आप जुड़े हो, आपके बिहार में मुजफ्फरपुर में क्या हो रहा है उसका उत्तर
सेकुलरिज्म इस
क्या
जनता को दे दीजिए जरा।
देश के संविधान की आत्मा है।
सापरा साहब,
बच्चियों को, बेचारी बेसहारा बच्चियों का
आप भ्रम में मत रहिए कि आप उसके ध्वजवाहक हैं,
सापरा
क्या
ये भ्रम आप
साहब, सापरा
हाल हो रहा है सुशासन
के शिकार आप
साहब,
बाबू के कार्यकाल
हैं। जो करप्ट
सापरा साहब, मुझे आप सापरा साहब
में, उसका
प्रैक्टिसेस के लोग के साथ रहेगा
आप लगातार डिस्टर्ब
तो जरा जनता को
वो सेकुलरिज्म की
कर रहे हैं भाई।
बता दीजिएगा ना भाई।
बात करेगा।
सापरा साहब, सापरा साहब, आप इनसे पूछ रहे हैं इनका चेहरा कौन होगा।
देश की नई पीढ़ी यह नहीं चाहती है।
नहीं,
अरे ये केस किस किस मुंह से आप ये पूछ सकते हैं कि आपके महागठबंधन का चेहरा तय नहीं है, आप ये कैसे पूछ सकते हैं?
इन्होंने खुद कहा कि बिहार के अंदर हमारा चेहरा नीतीश कुमार होंगे, नरेंद्र Modi नहीं होंगे, इसलिए पूछ रहा हूं।
यहां तो क्लियर है, बिहार में नीतीश कुमार, दिल्ली में Narendra Modi, कोई दौड़ ही नहीं है और इस चेहरे पर हम बहस ही नहीं कर रहे हैं।
ये इन्होंने खुद कहा है, हमने नहीं कहा है। अरे ये इनकी पार्टी के नेताओं की स्टेटमेंट है।
मैं ये जानना चाह रहा हूं सापरा साहब, सापरा साहब, अरे सवाल तो सुन लीजिए सापरा साहब, सवाल तो सुन लीजिए सापरा साहब, सवाल तो सुन लीजिए, क्यों सवालों से भाग रहे हैं?
अरे सभी नाराज घूम रहे थे कि चेहरा नीतीश कुमार होगा, हमने नहीं कहा है।
सहिष्णु समाज में रहते हैं हम लोग।
हाँ, सुन रहा हूं, सुन रहा हूं मैं,
सवाल सुन लीजिए मेरा, सिंपल सा सवाल है, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है आपको।
सुन रहा हूं, सुन रहा
मैं जानना चाहता हूं आपका चेहरा कौन होगा, Modi जी के सामने किसकी फोटो लगाएगा महागठबंधन, बता दीजिए। आतिशी भी जानना चाहती है, नीरज जी भी जानना चाहते हैं, नवाब मलिक जी भी जानना चाहते हैं, बता दीजिए।
हो गया, पूछ लीजिए ना।
हूं। हाँ। देखिए, हमने हमारा स्टैंड क्लियर रखा है कि कांग्रेस पार्टी का चेहरा हमारे अध्यक्ष आदरणीय Rahul Gandhi जी रहेंगे, और अगर कांग्रेस पार्टी बड़ी पार्टी बनकर के आती है,
नहीं बोलना पड़ रहा है, ये भी बताना पड़ता है आपको। कांग्रेस का चेहरा तो Rahul Gandhi होंगे, इसको कांग्रेस का चेहरा Rahul Gandhi होंगे ये तो बताना पड़, इसमें कोई लॉजिक थोड़ी है।
नहीं, तो आप सवाल पूछ रहे ना, आप सवाल पूछ रहे। अरे ये लोकतंत्र
लॉजिक तो यहां चाहिए मुझे आपका कि महागठबंधन का चेहरा कौन होगा।
के अंदर 2004 में क्या चेहरा तय हुआ था? लोकतंत्र के अंदर क्या किसी को पता था कि डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बनेंगे? 2004 में पता था?
वो लोकतंत्र कहते हैं उसको, आप उसको लोकतंत्र कहते हैं, आप उसको लोकतंत्र कहते हैं, आप उसको लोकतंत्र कहते हैं?
किसी को पता था देवीगौड़ा प्रधानमंत्री बनेंगे, चंद्रशेखर जी प्रधानमंत्री बनेंगे, आई.के. गुजराल प्रधानमंत्री बनेंगे, क्या पता था? नहीं तो मतलब आप लोकतंत्र की परिभाषा हमको आपसे सीखनी पड़ेगी।
मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपकी डेफिनेशन पूछ रहा हूं लोकतंत्र की।
डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने क्या लोकतंत्र के अंदर प्रधानमंत्री का पद उनको बना दिया जाता है नेता, तो वो लोकतांत्रिक चुनाव था।
मनमोहन सिंह जी जो लोकसभा चुनाव लड़ते नहीं हैं, जो Rajya Sabha के सांसद होते हैं, उन्होंने नहीं ग्रहण किया क्या? यानी यूपीए के जो 10 साल का कार्यकाल था वो लोकतंत्र नहीं था, जो आज Modi जी का कार्यकाल है ये हिटलरशाही है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। सुधांशु जी जवाब देना चाह रहे हैं।
आपको अगर वो लोकतंत्र नहीं लगता तो ये हिटलरशाही है, ये हिटलरशाही चल रही है।
सुधांशु जी ने आपकी बात पे हाथ खड़े किए। सुधांशु जी, ये हिटलर शाही है, वो तानाशाही नहीं थी 2004 में।
देखिए, जो बात इन्होंने कही ये बिल्कुल सच इन्होंने बात कही कि डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बनेंगे, ये किसी को पता था क्या? अरे मैं पूरी विनम्रता से कहता हूं, डॉक्टर मनमोहन सिंह को ही नहीं पता था। आप लोग ऐसे ही चमत्कार करते हैं।
हाँ, तो क्या गलत चलाया उन्होंने?
गुजराल साहब जब बने थे तो गुजराल साहब इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में बैठे हुए थे।
मुझे ये बताइए कि डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का जो कार्यकाल था उसमें देश की प्रगति नहीं हुई क्या?
तो इसलिए मैं कह रहा हूं वो जो था वो लोकतंत्र नहीं था।
देश की उन्नति नहीं हुई क्या?
लोकतंत्र में जनता चुनती है, यहां पर भिन्न भिन्न अहंकारों के बीच का हुआ एडजस्टमेंट चुनता है।
क्या रुपया तब जो डॉलर का रेट आज 70 रुपए है तब कितना था? जो पेट्रोल की कीमतें आज है वो तब थी क्या?
इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि सुमित जी,
जी
जो महंगाई आज चरम पे पहुंची है वो
आपने सवाल थोड़ा सही नहीं पूछा
जी।
डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के समय थी क्या?
सापरा साहब से। आपको कहना चाहिए था आपका चेहरा नहीं, आपके चेहरे कौन होंगे, क्योंकि वहां एक चेहरा नहीं है, कई चेहरे हैं।
अरे आप लोग पूरी तरह से फेल हो चुके हैं। आप पूरी तरह
हर चेहरे के मन में एक ख्वाब है, एक दुनिया है प्रधानमंत्री बनने की, और वो इस गठबंधन के ऊपर अपनी सहूलियत से अपना चेहरा लगाता है।
से फेल हो चुके हैं। अगर आप यूपीए के साथ में अपना एनडीए का कार्यकाल का कंपैरिजन करते हैं तो उसका कोई कंपैरिजन ही नहीं है। पूरी तरह से आर्थिक नीति में, सामाजिक नीति
सापरा साहब आप लगातार
सापरा साहब फिर आप
में, एम्प्लॉयमेंट
बोल रहे हैं,
लगातार बोल रहे हैं।
में आप बेरोजगारी बढ़ाई है
आप बोलना चाहें बोल लीजिए, मगर मैं आपके लिए और आपके
सापरा साहब मुझे अब हंसी आ
आपने
तमाम चेहरों को समर्पित करके वो पुराने
रही है आपके व्यवहार पर।
किसी नीति में भी आप सफल नहीं हुए
गीत की एक लाइन याद दिलाना चाहूंगा कि
सापरा साहब 5
हो। हर नीति के
जब भी जी चाहे नई
मेहमान बैठे हैं, सिर्फ
अंदर Narendra Modi जी की
दुनिया बना लेते
एक आप है लगातार
सरकार
हैं लोग,
सबके
विफल रही है,
एक
बीच में बोल रहे
ये
चेहरे के ऊपर
हैं
जनता ने देखा है।
कई चेहरे लगा लेते हैं
और आप एक भी
आप तो इस बात का
लोग।
सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं।
डंका बजा
तो आपसे तो
सापरा साहब,
रहे हो यार,
चेहरे पूछे जाने चाहिए,
सुधांशु जी एक मिनट,
इस बात का डंका बजा
चेहरा कहां
सापरा साहब एक मिनट,
रहे हो।
होता है, और वो चेहरे एक दूसरे के अहम स्वार्थ के बीच में से
सापरा साहब एक मिनट, सुधांशु जी एक मिनट। नवाब मलिक साहब ने साफ साफ कहा कि कांग्रेस ने ठीक नहीं किया, उनको अपने सहयोगियों को अप्रोच करना चाहिए था।
निकल के आते हैं।
सापरा साहब का जवाब नहीं आ रहा, नीरज सिंह जी भी वही कह रहे हैं, आतिशी भी वही कह रही हैं। इन सवालों के आप जवाब नहीं दे रहे हैं और आप कह रहे हैं कि आप अहंकारी पार्टी नहीं है।
मैंने आपको कहा कि हमको इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है।
मैं मान ले रहा हूं अहंकारी पार्टी नहीं है, आप ममता बनर्जी से मिल रहे हैं, आप लेफ्ट से मिल रहे हैं, आप शरद पवार से मिल रहे हैं, पर जहां दिक्कत है वहां क्यों नहीं मिल रहे हैं?
मैंने आपको पहले कहा कि हमको इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है।
सवाल इस बात का है, जहां पे टकराव है वहां क्यों नहीं दोस्ती का हाथ बढ़ाया जा रहा? क्यों नहीं? कैसे नफरत की राजनीति में जीतेंगे आप प्यार से? बोलिए।
सुमित जी, आप उसकी चिंता मत करिए, वो हम कर लेंगे। आप उसकी चिंता मत करिए, समय आने पर हम कर लेंगे।
तो
अभी 2019 तो समय है।
आतिशी कर लेंगे ये लोग?
हमने अगर मायावती जी से हमने संबंध अच्छे कर लिए, अगर अखिलेश जी हमारे साथ ठीक है तो आगे के भी संबंध ठीक हो जाएंगे।
आतिशी आपको उम्मीद है इनसे? आतिशी आप बताइए, मैं आपसे जानना चाह रहा हूं।
सुमित
लास्ट कमेंट।
आपकी चिंता हम दूर कर देंगे।
जी, हम
जी
आपकी चिंता का मैं सम्मान करता हूं सुमित जी।
तो सुमित जी, इस शो पर आज सपरा जी ने इस बात का प्रमाण दे दिया है कि कांग्रेस का कितना अहंकार है। सपरा जी ने पूरे एक घंटे से किसी और एक व्यक्ति को बोलने तक नहीं दिया है।
आपको तो अहंकार के अलावा कोई शब्द किसी ने सिखा के भेजा नहीं है।
सपरा जी ने पिछले एक घंटे से ये मानने को तैयार नहीं है कि उन लोगों को
जब से ये डिबेट शुरू हुआ है, अहंकार
जी,
और विपक्ष पार्टियों से बात करनी चाहिए।
का ही शब्द को लेकर के आप बोलना चाह रही हैं।
मैं
इस सब लोग ये
मैं समझ गया आपकी बात। तमाम मेहमानों का मैं शुक्रिया अदा करूंगा, माफी चाहता हूं वक्त की कमी है, लेकिन बेहद महत्वपूर्ण और दिलचस्प बहस रही है कि किस तरीके से विपक्ष तार तार होता दिखाई दे रहा है। आज इस लाइव डिबेट में कैसे वो दो पार्टियां जो Modi विरोध के लिए जानी जाती है, उनकी एकता होने की बजाय वो एकता दरक रही थी, टूट रही थी, छट रही थी, दरारें चौड़ी हो रही थी। और ये कहा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी के हठ धर्मिता की वजह से। आप भी सोचिएगा जरूर। चलते हैं किशोर के पास सवाल की एक बात के लिए। Good night.